आज मैं आप लोगों के साथ शेर करने जा रही हूँ फ्राइट चिकन की एक डिलीशियस रेसिपी इसमें मसाले की इतनी जबरदस्त कोटिंग होती है कि इसे एक बार खाने के बाद ये आपकी फेवरेट हो जाएगी आपको इसे बार बार खाने का मन करेगा इसे बनाना भी बहुत आसान है घर में मौझूद मसाले से हम इसे आसानी से बना सकते हैं तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं पहले हम एक मसाला त्यार करेंगे यहां मैंने एक पैन को अच्छे से गर्म कर लिया है मैं इसमें दो बड़ी लाइची, पांच हरी लाइची, पांच लॉंग, दो स्टिक दाल चिनी और दो टी स्पून साबुद धन्या डाल दूंगी मसाले को मैं लो फ्लेम पर कुछ सेकंड्स के लिए भून लूंगी इसके बाद मैं इसमें 6 साबुद कश्मीरी लाल मिर्च डाल दूंगी इसे भी हम लो फ्लेम पर कुछ सेकंड्स के लिए भून लेंगे कुछ देर बाद मसाले से अच्छी खुश्पू आने लगी है अब मैं ग्यास ओफ कर दूंगी और इसे एक प्लेट में निकाल कर ठंडा होने दूंगी यहां मैंने एक इमाम दस्ते में 2 इंच अद्रक और 6 से 7 लसन की कलिया लिया है इसे मैं कूट लूंगी इसके लावा यहां मैंने तीन मीडियम साइज के प्यास को बारीक टुकरों में काट लिया है यहां एक वोक में मैंने 2 टेबल स्पून गी को अच्छे से गर्म कर लिया है मैं इसमें 1 टी स्पून जीरा डाल दूंगी जीरे के क्रैकल होने के बाद मैं इसमें प्यास डाल दूंगी प्यास को हम गोल्डन ब्राउन होने तक बुनेंगे इसी बीच मैं इसमें 15-20 फ्रेश करी पत्ते डाल दूंगी इसके बाद मैं इसमें कुटी वी अद्रक और लसन डाल दूंगी अद्रक लर्सन को हम मीडियम फ्लेम पर कुछ देर के लिए भून लेंगे इसके बाद मैं इसमें हाफ टी स्पुन हल्दी पाउडर डाल दूँगी और सभी चीजों को अच्छे से मिला लूँगी इसके बाद मैं इसमें स्वादा अनुसर नमक डाल दूँगी और इसे भी अच्छे से मिला लूँगी इसके बाद मैं इसमें चिकन डाल दूँगी यहां मैंने 500 ग्राम चिकन लिया है यह चिकन विद बोन है आप चाहे तो यहां बोनलेस चिकन भी ले सकते हैं चिकन को मैंने मेडियम पीसेज में काट कर अच्छे से दोकर साफ कर लिया है चिकन को हम हाई फ्लेम पर 4-5 मिनट तक भून लेंगे फ्रेंड्स आप मेरी यह रेसिपीस फेस्बुक पर भी देख सकते हैं जिसका लिंक मैंने के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें मेरे वीडियोज को लाइक करें और बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि मेरे आने वाले रेसिपीस की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए इसके बाद मैं इसे ढग दूँगी और लो फ्लेम पर इसे 15 मिनट तक पाकने दूँगी 15 मिनट बाद ये देखिए हमारा चिकन अच्छे से पाक चुका है सबी चीजों को अच्छे से मिला कर मैं इसमें 15 से 20 फ्रेश करी पत्ते डाल दूँगी करी पत्ते को भी मैं अच्छे से मिला लूँगी फ्रेंड्स जो साबुत मसाले मैंने ड्राई रोस्ट किये थे ठंडा होने के बाद मैंने उसे मिक्सर ग्राइंडर में पीस कर एक फाइन पाउडर त्यार कर लिया था इसे मैं यहां डाल दूँगी सभी चीजों को अच्छे से मिला कर मैं इसे मेडियम फ्लेम पर तीन से चार मिनट तक भून लूँगी यह देखिये फ्रेंड्स चिकन का कितना बड़िया कलर आया है यह रेसिपी खाने में तो काफी स्वादेश्ट है और बन भी जट बड़ जाती है आप इसे जरूर बनाएं और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख कर बताएं कि आपका फ्राइड चिकन कैसा बना आप इसे पार्टी में एज़े स्टार्टर भी सर्व कर सकते हैं कुछ देर बाद ये लीजे फ्रेंड्स हमारा डिलीशियस फ्राइड चिकन सर्व करने के लिए तयार है मैं इसे फ्रेश धन्य पत्ते से गार्निश कर दूँगी और गैस ओफ कर दूँगी फ्रेंड्स आप इसे रोटी, नान, तंदूरी रोटी या फिर रुमाली रोटी के साथ गर्मा गर्म सर्व करें मैं फिर मिलती हूँ एक नए रेसिपी के साथ तब तक आप अपना ख्याल रखे अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करें इसे अपने दोस्तों के साथ शेर करें ताकि वो भी इस लजीज रेसिपी का आनंद उठा सकें